Hi everyone, welcome back to my channel. Hope you are all doing great. तो आज मैं आप लोग से शेयर करने वाली हूँ Amazon jewellery haul. So this is basically necklace haul video होने वाला है ये। इससे पहले मैंने अमेज़ॉन के और भी jewellery haul videos कर रखे हैं। स्पेशली मैंने ज़्यादा ऑक्सीडाइज जो ज्वेलरी आती है उसका रिव्यू किया है, जिसमें oxidise necklace and oxidise earrings. अगर आप ऑक्सीडाइज ज्वेलरी के फ़ैन हो तो आप वो वीडियो जाकर देख सकते हो। मैं लिंक प्रोवाइड कर दूँगी नीचे डिस्क्रिप्शन में। ओके, तो आज मैं शेयर करने वाली हूँ अमेज़ॉन के फाइव नेकलेस, जिसमें मैंने चार हैवी नेकलेस है और जो लास्ट जो है वो सिंपल सा नेकलेस है। ठीक है, वीडियो में जाने से पहले मैं आपको बोलना चाहूँगी, अगर चैनल पर नए हो तो please do subscribe to my channel और इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा। So yeah let's get started. Okay, जो सबसे पहले मेरे पास जो नेकलेस है वो एक ब्राइडल नेकलेस है। सो, वो आपको बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा, मुझे बहुत ज़्यादा ही अच्छा लगा था। So this is how it looks. बहुत ही ज़्यादा प्रिटी है, पूरा सिल्वर डायमंड का काम हो रखा है, आप देख सकते हो। और यहाँ पर जो है पिंक स्टोन लगा हुआ है यहाँ पर एंड यहाँ पर। तो ये पहनने पर ना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। एंड बैक और यहाँ पर इस तरीके का गोटा लगा हुआ है और इसमें आपको इयरिंग भी मिल जाएगा और एक सिंपल सा मांग टीका भी मिल जाएगा। I don't know वो इयरिंग और मांग टीका मेरे से गुम हो चुका है तो मैं वो शेयर नहीं कर पाई हूँ आपसे। तो इयरिंग जो है मैं आपको बता देती हूँ, जो नीचे आप देख रहे हो कुछ इस तरीके के इयरिंग है और मांग टीका भी सेम यही साइज़ का है, छोटा सा है मांग टीका, बट आप देख सकते हो नेकलेस नेकलेस बहुत ज़्यादा प्रीटी लगता है। अगर आप पहनोगे ना नेकलेस को तो आपको इयरिंग और मांग टीका भी लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी because it's so heavy. और इसका वेट ज़्यादा नहीं है, मैं आपको बता दूं, नॉर्मल सा है, पहनने पर आपको नहीं पता चलेगा, ज़्यादा हैवी नहीं है ये। Now you can see. So pictures मैं यहाँ पर लगा दूंगी तो आप प्राइस देख लीजिएगा साथ ही साथ। सो गाइज आप देख सकते हो पहनने के बाद ये बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। Now wedding season जो है चालू है, अगर आप ब्राइडल नेकलेस लेना चाहते हो, ब्राइड हो आप, तो आप इस तरीके का नेकलेस ज़रूर ट्राई करो, बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। तो आप इसको पहनोगे तो आपको अलग से जो है इयररिंग्स भी पहनने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप इसको साड़ी पर पहन रहे हो, अगर आप इसको लहंगा चोली पर पहन रहे हो तो ये बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। इसका जो डायमंड है ना वो बहुत अच्छा है, एकदम शाइन वाला डायमंड है और अभी तक इसका डायमंड एक भी डायमंड नहीं निकला है। ये जो सेकंड नेकलेस है वो गोल्डन और रेड कलर में है। तो पहले आप इस तरीके के ना बॉक्स में मुझे रिसीव हुआ था, now you can see. और इसका नेकलेस, एक सेकेंड, तो आप देख सकते हो गाइस बहुत ज़्यादा अच्छा है ये वाला भी। नीचे इस तरीके के ना पर्ल लगे हुए हैं पूरे नेकलेस में। और ये पूरा जो है गोल्डन डायमंड लगा हुआ है एंड यहाँ पर जो है रेड कलर के स्टोन लगे हुए हैं। यहाँ पर छोटे वाले पूरे इस, इस तरीके से लगे हुए हैं एंड यहाँ पर थोड़े बड़े वाले स्टोन लगे हुए हैं। और जो है इसमें गोटा इस तरीके का दिया गया है। और इसमें जो है इयररिंग्स भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। का इयररिंग के साथ साथ ना इसमें मांग टीका भी है और एक रिंग भी है। तो आप देख सकते हो इयररिंग भी इसके काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। और इयररिंग भी कुछ इसी तरीके के हैं, नीचे पल लगा हुआ है और जो मांग टीका है, एक सेकेंड, मांग टीका आप देख सकते हो ज़्यादा बड़ा नहीं है, बहुत ही छोटा है because necklace जो है उन्होंने हैवी दिया है इसलिए। और एक फिंगर रिंग, तो फिंगर रिंग भी कुछ इसी तरीके की है एंड ये फुल ब्राइडल नेकलेस है, तो ये भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा मुझे पहनने पर। Now you can see. So सारे जो नेकलेस के बाय लिंक्स हैं मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगी, तो आप वहां से जाकर परचेज़ कर सकते हो। और जो दूसरा नेकलेस है वो कुछ इस तरीके से है, आप देख सकते हो सिल्वर, पूरे सिल्वर डायमंड का है और मुझे ना इसका डिज़ाइन काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा था इसलिए मैंने इसको लिया था। आप देख सकते हो एक ही साइड में ना यहाँ पर सिल्वर स्टोन ऐसे लगे हुए हैं एंड दूसरे साइड पर कुछ इस तरीके का डिज़ाइन हो रखा है और यहाँ पर सिर्फ एक ही सिंगल ना ब्लू स्टोन लगा हुआ है जिससे इसका लुक बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। एंड पीछे इस तरीके की चैन है दोनों साइड आप देख सकते हो, इसमें गोटा नहीं दिया है पीछे। और इसकी इयररिंग भी काफ़ी अच्छी है, इयररिंग भी कुछ इस तरीके की है, सिल्वर डायमंड है पूरा और बीच में ना ब्लू कलर का स्टोन लगा हुआ है एंड नीचे भी इस तरीके का है। तो ये भी पहनने पर काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं और इसमें कोई मांग टीका नहीं है, इसमें सिर्फ इयररिंग है और एक फिंगर रिंग है, जैसे कि और रेड वाले नेकलेस में थी सेम वैसी ही है और ये भी ज़्यादा अच्छी लगती है पहनने पर। और इसमें ना आप साइज़ भी बड़ा छोटा कर सकते हो, कुछ इस तरीके का है। और जो दूसरा नेकलेस है वो मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है, इसको मैंने काफ़ी दफ़ा पहना है, स्पेशली मैंने साड़ी पर इसको पहना था तो बहुत ज़्यादा ही अच्छा लग रहा था। तो ये वाला ये नेकलेस है कुछ इस तरीके का पूरा ना ये गोल्डन का काम हो रखा है इसमें और नज़दीक से आप देखो ना तो यहाँ पर सिल्वर सिल्वर कलर के छोटे छोटे स्टोन लगे हुए हैं और ये जो है यहाँ पर ग्रीन कलर का स्टोन लगा हुआ है एंड यहाँ पर भी। तो ये बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है पहनने पर और इसका जो है गोटा मुझसे निकल चुका है क्योंकि मैंने इसको बहुत बार पहना है। तो आगे मैं पहनकर बताऊंगी तो आप देख लेना ये पहनने के बाद कैसे दिखता है। तो स्पेशली मैं इसको पहनकर एक ब्राइडल मेकअप लुक करने वाली हूँ because मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है ये पहनने पर। तो ये हो गया और इसके साथ में सिर्फ इयरिंग रिसीव होते हैं, कोई मांग टीका नहीं है और ना ही कोई फिंगरिंग है, ठीक है। तो इयरिंग भी इसके काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। अगर आप नेकलेस भी नहीं पहनते हो तो इयरिंग भी सिर्फ पहन सकते हो इसके। इसमें भी पूरा गोल्डन कलर का काम है और बीच में ग्रीन कलर का स्टोन लगा हुआ है। ये ग्रीन कलर के स्टोन से ना इसका लुक काफ़ी ज़्यादा अच्छा आता है, मुझे इसलिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा था। पहनने पर बहुत ज़्यादा अच्छे दिखते हैं, आप देख सकते हो। और जो लास्ट नेकलेस है वो south indian neckalce है, तो वो भी मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। मैंने इसको अभी तक नहीं पहना हुआ है, सीरियसली मैंने जब लिया था तभी से ये ऐसे ही रखा हुआ है। कुछ इस तरीके के बॉक्स में रिसीव हुआ था मुझे, तो पहले मैं ओपन कर लेती हूँ एंड बबल रैप में था ये और आप देख सकते हो गाइस, it's so pretty. आप साउथ इंडियन साड़ी पहनते हो ना, ये वाला नेकलेस बहुत ज़्यादा जचेगा। एंड इसको मैं पहले ओपन कर कर आपको बताती हूँ। पूरा ना इस तरीके से गोल्डन पूरा यहाँ पर आप देख सकते हो और नीचे ना छोटे छोटे से क्रीम कलर के मोती लगे हुए होते हैं कुछ इस तरीके से। बहुत ही ज़्यादा ये अच्छा लगता है। इसको डेफिनेटली मैं पहनूंगी कोई भी मेकअप लुक में। मैं सोच रही हूँ कोई एक साउथ इंडियन मेकअप लुक मैं शेयर करूँ आपसे, तब मैं इसको पहनूंगी। और इसका जो झुमका है वो भी बहुत ज़्यादा अच्छा है, आप देख सकते हो। इसमें भी कुछ इसी तरीके का है एंड ये थोड़ा ना झुमके थोड़े से हैवी लगते हैं मुझे पहनने पर, थोड़े से हैवी है। और नीचे भी इस तरीके से पूरा क्रीम कलर के मोती लगे हुए हैं। Now you can see. So guys that is for the today's video. I really hope आप लोग को ये वीडियो पसंद आई होगी और हेल्पफुल रही हो। तो please do subscribe to my channel, like and share this video और कमेंट कर कर ज़रूर बताना आपको ये वीडियो कैसी लगी। तो मैं मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, stay blessed, bye bye.